नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान के लिए आवेदन शुरू, 50 लाख महिलाएं होंगी आच्छादित। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना राज्य भर में लगाई गई शिविर के साथ शनिवार को लॉन्च हो गई है। इस योजना के तहत 21 वर्ष से 50 वर्ष की उन सभी महिलाओं को आर्थिक सहायता के रूप में प्रत्येक माह एक हज़ार रुपये मिलेंगे, जिनके नाम राशन कार्ड में हो। लाभुक को सिर्फ झारखंड का निवासी होना चाहिए, स्थानीयता प्रमाण पत्र होना जरूरी नहीं है। महिला एवं बाल विकास विभाग ने 48 से 50 लाख महिलाओं को लाभान्वित होने का अनुमान लगाया है। बता दें, विभाग के सचिव मनोज कुमार ने सूचना भवन में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी देते हुए कहा है कि इस योजना का लाभ लेने के लिए आवश्यक दस्तावेज के रूप में राशन कार्ड, आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, बैंक खाता की प्रति ही देना होगा। सरकारी कर्मी, अनुबंध कर्मी, आयकरदाता या किसी अन्य पेंशन योजना से जुड़ी महिला इसका लाभ नहीं ले सकेंगे। उन्होंने बताया है कि महिलाओं से आवेदन लेने के लिए शनिवार से पूरे राज्य में चिन्हित जगह पर शिविर लगाई गई है। यह शिविर 10 अगस्त तक लगाई जाएगी। हालांकि इसके बाद भी प्रज्ञा केंद्रों के माध्यम से आवेदन लिए जाएंगे। आवेदन लेने के लिए पोर्टल बनाया गया है, जिसके माध्यम से ही आवेदन की स्वीकृति प्रदान की जाएगी। त्रिची असल्ट राइफल खरीदने जा रही Jharkhand police. Trichy assault rifle VIP सुरक्षा से लेकर नक्सलियों तक के विरुद्ध झारखंड पुलिस अत्याधुनिक हथियारों का इस्तेमाल करेगी। इसकी तैयारी शुरू हो चुकी है। इन हथियारों की खरीदारी पर करीब पंद्रह करोड़ रुपए खर्च होंगे। ये हथियार ऑर्डिनेंस फैक्ट्री तिरुचिरापल्ली से खरीदे जाने हैं। झारखंड पुलिस ने राज्य सरकार को इससे संबंधित प्रस्ताव दिया है। वर्तमान वित्तीय वर्ष के आवंटन से ही उक्त हथियार की खरीदारी होनी है। सरकार को जो प्रस्ताव भेजा गया है उसके अनुसार सात पॉइंट छः दो M M Trichy assault rifle की खरीदारी होनी है, जिसका साइड फोल्डेबल बट होगा। ऐसे पंद्रह सौ संतानवे राइफल खरीदे जाने हैं। इन हथियारों से संबंधित अन्य सामग्री की भी खरीदारी होनी है। इन हथियारों की खरीदारी पर कुल पंद्रह करोड़ अट्ठाईस लाख उनतीस हज़ार सात सौ छः रुपये खर्च होने हैं। हेमंत सरकार ने निजी कंपनियों पर लगाया बीस पॉइंट छः पाँच लाख जुर्माना। हेमंत सरकार ने झारखंड में कार्यरत निजी कंपनियों द्वारा पचहत्तर प्रतिशत पदों पर स्थानीय लोगों को नौकरी देने के लिए कानून लागू किया है। निजी कंपनियों एवं स्थानीयों में चालीस हजार रुपये तक के वेतन वाले पदों पर यह आरक्षण लागू है। वर्ष 2022 में इससे संबंधित कानून झारखंड राज्य के निजी क्षेत्रों में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम दो हज़ार इक्कीस लागू होने के बाद अब तक इसके उल्लंघन के आरोप में विभिन्न कंपनियों से 20 लाख रुपए का जुर्माना वसूला गया। हालांकि लगाए गए जुर्माना की राशि इससे अधिक है। बता दें, श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इस कानून के उल्लंघन पर अब तक उनचालीस सौ नौ कंपनियों को नोटिस भेजा है।
गोड्डा में जननी सुरक्षा योजना में फर्जीवाड़ा। कोडरमा के बाद अब गोड्डा में भी राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत संचालित जननी सुरक्षा योजना में गड़बड़ी का मामला सामने आया है। गोड्डा के महंगावा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कई लाभुकों को एक से अधिक बार जननी सुरक्षा योजना का लाभ देकर फर्जीवाड़ा किया गया। स्वास्थ्य विभाग ने विधायक प्रदीप यादव के सवाल पर जवाब दिया कि प्रथम दृष्टया जांच में यह गड़बड़ी सही पाई गई है। उपायुक्त के निर्देश पर इसकी जांच के लिए भूमि सुधार उप समाहर्ता की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। वहीं जिम्मेदार लिपिक से स्पष्टीकरण पूछा गया है। विभाग ने यह भी स्वीकार किया है कि कोडरमा के सतगावा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भी इस तरह की गड़बड़ी हुई है। रांची में दरोगा की गोली मारकर हत्या। राजधानी रांची में भी पुलिसकर्मी सुरक्षित नहीं है। शनिवार को कांके इलाके में एक दरोगा की गोली मारकर अज्ञात अपराधियों ने हत्या कर दी है। मृतक दरोगा स्पेशल ब्रांच में तैनात थे और उनका शव रिंग रोड से बरामद किया गया। मृतक दरोगा की पहचान अनुपम कक्षक के रूप में हुई है। वह 2018 बैच के दरोगा थे। बता दें, शनिवार की सुबह उनका शव कांके थाना क्षेत्र के रिंग रोड के किनारे बोरिया रोड स्थित संग्रामपुर से बरामद किया गया। उसके शरीर पर तीन गोली मारी गई है। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस की टीम मौके पर पहुंची है। बता दें, पुलिस ने दरोगा के शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया है। घुसपैठियों के लिए झारखंड में काम कर रहा गिरोह। झारखंड के साहेबगंज जिले में बांग्लादेशी घुसपैठियों को बसाने, उनके लिए रोजगार की व्यवस्था करने तथा उन्हें सामाजिक सुरक्षा देने के लिए एक संगठित गिरोह काम कर रहा है। पुलिस की खुफिया रिपोर्ट से इसका पर्दाफाश हुआ है। रिपोर्ट के अनुसार गिरोह में शामिल लोगों का काम बटा हुआ है। राजमहल व तीन पहाड़ के अस्पतालों में फर्जी जन्म प्रमाण पत्र बनवाया जाता है, जिसके आधार पर उनके राशन कार्ड, आधार कार्ड व अन्य दस्तावेज भी बन जाते हैं। इसी तरह से मतदाता सूची में भी उनका नाम जुड़ जाता है और सरकारी योजनाओं का भी लाभ मिलने लगता है। रिपोर्ट के अनुसार कुछ लोग बांग्लादेशी घुसपैठियों को बुला कर लाते हैं तो कुछ उनके रहने की व्यवस्था करते हैं। घुसपैठियों के लिए कानूनी व सरकारी कागजात की व्यवस्था करने वाला गिरोह अलग है। फर्जी जन्म प्रमाण पत्र बनाकर अवैध रूप से भारत में घुसे लोगों को यहाँ का नागरिक बताकर उन्हें वैध निवासी बना दिया जाता है। चतरा में नदी में बही तीन बच्चियां, दो की बची जान। चतरा के टंडवा थाना क्षेत्र स्थित चुंदरू बड़की नदी में शनिवार को तीन बच्चियां बह गई थी। हालांकि उनमें से दो किसी तरह से संभल कर बाहर आ गई, लेकिन तीसरी लापता है। प्रशासन और तैराक लापता बच्ची को तलाश में जुटे हैं। बता दें, चट्टी गाड़ी लौंग गांव की तीनों बच्चियां जंगली फुटका लाने के लिए चुंदरू बड़की नदी के समीप स्थित जंगल में गई थी। वहां से लौटने के क्रम में नदी किनारे स्थित मिट्टी धंस गई, जिससे तीनों बच्चियां तेज धार में बहने लगी। इस बीच दो बच्ची तो बच गए। किसी तरह दोनों ने नदी किनारे स्थित बांस फेंक तीसरी को बचाने का प्रयास किया, लेकिन तेज बहाव की वजह से बच्ची बांस पकड़ नहीं सकी और वह नदी की तेज धार में बह गई।
शताक्षी किरण बनी Jharkhand मिस यूनिवर्स। Jharkhand के पतरातू लेक रिसोर्ट में होने वाली मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता का ताज जमशेदपुर के शताक्षी किरण को पहनाया गया। वहीं रनर अप रांची की रिया तिर्की बनी है। आयोजकों ने बताया है कि सितंबर माह में दिल्ली में होने वाली मिस यूनिवर्स इंडिया में शताक्षी किरण Jharkhand राज्य का प्रतिनिधित्व करेंगी। उन्होंने आगे कहा है कि यह कार्यक्रम Jharkhand के लिए एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होगा। इसके साथ ही प्रतियोगिता से करियर में आगे बढ़ाने के लिए एक महत्वपूर्ण मौका भी मिलेगा। विनर शताक्षी किरण ने अपने जीत का श्रेय अपनी मां को देते हुए कहा है कि मेरा लक्ष्य मिस यूनिवर्स बनकर Jharkhand के कला संस्कृति को देश विदेश तक पहुंचाना है। केंद्र की योजनाओं को Jharkhand में फेल करा रही हेमंत सरकार। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने कहा है कि देश के प्रधान सेवक के नरेंद्र मोदी देश की तस्वीर व तकदीर बदलने की नीयत से दिन रात काम कर रहे हैं। पीएम मोदी की कार्यशैली का पूरा विश्व कायल हो गया है। भारतीयों को अब विदेशों में काफ़ी सम्मान मिल रहा है। देश की तरक्की के लिए बजट में काफ़ी योजनाओं का लागू किया जा रहा है। इन योजनाओं को शत प्रतिशत हम तभी पूरा कर पाएंगे जब राज्य सरकार अपना पूरा योगदान देगी। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार विकास के मामले में संवेदनशीलता नहीं है। केंद्र की योजनाओं को फेल करने में राज्य सरकार का पूरा योगदान है। केंद्रीय मंत्री संजय सेठ ने उक्त बातें बिष्टुपुर चेंबर भवन में शनिवार को आयोजित संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए कही है। Jharkhand में अब तक सात हजार दुष्कर्म और प्रतिदिन हो रही पांच हत्याएं। नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने शनिवार को प्रदेश कार्यालय रांची में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान Jharkhand सरकार पर कानून व्यवस्था को लेकर बड़ा हमला किया है। उन्होंने कहा है कि राज्य में कानून व्यवस्था पूरी तरह चौपट हो चुकी है। राज्य सरकार कानून व्यवस्था दुरुस्त करने के बजाय तुष्टिकरण की राजनीति को धार देने में जुटी है। बाउरी ने कहा है कि आज सुबह जैसे ही हम लोगों की नींद खुली, सोशल मीडिया के माध्यम से हम सबों को पता चला है कि दरोगा अनुपम कच्छप को गोली मारकर हत्या कर दी गई। कल जब विधानसभा का सत्र चल रहा था, उसी समय सूचना आई कि अधिवक्ता गोपी कृष्णा को उनके मोहल्ले में चाकू गोद कर मार दिया गया। साथ ही बाउरी ने कहा है कि अब तक सात हजार दुष्कर्म की घटनाएं हो चुकी है। प्रदेश में प्रतिदिन पांच हत्याएं हो रही है। ये पीड़ित लोग कौन हैं? ये लोग राज्य के आदिवासी, दलित और मूलवासी ही हैं। यहाँ कानून व्यवस्था की पूरी तरह धज्जियां उड़ाई जा रही है। बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान करने साहिबगंज और पाकुड़ पहुंची एसआईटी। Jharkhand हाईकोर्ट के निर्देश पर बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग एवं जिला प्रशासन ने जांच शुरू कर दी है। शनिवार को पाकुड़ विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत बड़हरवा प्रखंड क्षेत्र के विजयपुर एवं सिरासिन गांव पहुंचकर टीम के सदस्यों ने जांच की है। टीम में बड़हरवा बीडीओ सन्नी कुमार दास, पाकुड़ बीडीओ समीर और पाकुड़ सीओ भागीरथ महतो के अलावा निर्वाचन आयोग द्वारा गठित विधानसभा स्तरीय टीम के सदस्य सह भाजपा नेता विवेकानंद तिवारी व अनुग्रहित शाह शामिल रहे। जांच के क्रम में टीम ने विजयपुर बूथ संख्या एक सौ तिरपन में लगभग तीस परिवारों के आधार एवं वोटर कार्ड की जांच की है।
मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए गिरिडीह में भारी भीड़। शनिवार को प्रखंड के सभी पंचायत सचिवालय में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए शिविर शुरू हुआ। इस दौरान शिविर में आवेदकों की भारी भीड़ उमड़ी। सुबह से शाम तक विभिन्न शिविरों में हजारों आवेदन जमा हुए। हालांकि सर्वर डाउन होने के कारण आवेदन की ऑनलाइन एंट्री नहीं हो पाई। लगभग सभी पंचायतों की यही स्थिति रही। बता दें, गांडे के मुखिया अमृत लाल पाठक ने बताया कि शिविर में पहले दिन करीब दो सौ आवेदन जमा हुए, लेकिन सर्वर डाउन होने के कारण एक भी आवेदन की ऑनलाइन एंट्री नहीं हो सकी। ताराटांड पंचायत के मुखिया यशोदा देवी ने भी कहा है कि पहले दिन 400 आवेदन जमा हुए, वहीं एक भी ऑनलाइन एंट्री नहीं हुई है। यही हाल फुलजोरी और मेदिनी सारे समेत अन्य पंचायतों की भी रही है। सरायकेला के चांडिल में मिट्टी का घर गिरने से पति पत्नी की मौत। सरायकेला खरसावां जिला चांडिल प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत चौका थाना क्षेत्र के घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र रेयारदा गांव के टोला डुगुरडीह में लगातार हो रही भारी बारिश से मिट्टी का खपरेल मकान गिर गया। मिट्टी का घर गिरने से घर में रह रहे वृद्ध दंपति एवं तीन बकरी व पांच मुर्गी की मौत हो गई है। जानकारी के मुताबिक घटना बीते शुक्रवार देर रात करीब 12 बजे की है, जिसमें 55 वर्षीय डुम्बा मुंडा एवं उनकी पत्नी 50 वर्षीय लोमदा मुंडा की मौत हो गई है। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का फॉर्म नहीं मिलने पर महिलाओं ने किया हंगामा। करौ प्रखंड क्षेत्र में शनिवार से विभिन्न पंचायतों में मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का फॉर्म मिलने के लिए महिलाओं की भीड़ उमड़ पड़ी है। वहीं प्रखंड की पंचायत में आने वाले कई गांवों की महिलाओं को इस योजना का फॉर्म नहीं मिलने से आक्रोश देखा गया। प्रखंड की नागदारी पंचायत में आदिवासी महिलाओं को मुख्यमंत्री मैया योजना का फॉर्म नहीं मिलने से उन लोगों ने पंचायत सचिवालय के सामने कर्मियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। आदिवासी महिलाओं ने बताया है कि वे लोग बेहद ही गरीब हैं और उन्हें इस योजना का फॉर्म नहीं दिया गया, जो बेहद ही अन्याय है। आदिवासी महिलाओं व पुरुषों ने तुरंत फॉर्म उपलब्ध कराने को लेकर मांग की है। महिलाओं को आक्रोश को देखते हुए क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों ने उन्हें समझाया और फॉर्म उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया। गढ़वा में बाढ़ से दंपत्ति की मौत। गढ़वा जिले में पिछले 30 घंटे से हो रही बारिश से अब जन जीवन प्रभावित हो रहे हैं। भंडरिया थाना क्षेत्र में नदी पार कर रहे पति और पत्नी की डूबने से मौत हो गई। गौरतलब है कि भंडरिया थाना क्षेत्र के भंडरिया निवासी निर्मल मुंडा उर्फ माला मांझी बासठ वर्षीय एवं उनकी पत्नी संध्या देवी इकसठ वर्षीय की मृत्यु पानी में डूबने से हो गई। भंडरिया में लगातार हो रही बारिश से पति पत्नी खेत में मजदूरी कर बाजार से सामान लेकर वापस जाने के क्रम में थाना के पीछे एक नदी के छलका पार करने के क्रम में दोनों पानी के तेज धार में बह गए, जिससे उनकी मौत हो गई है। पलामू में उफान पर कोयल नदी, प्रशासन ने जारी किया अलर्ट। झारखंड के पलामू में दो दिनों से बारिश हो रही है। भारी बारिश के कारण मेदिनीनगर के कोयल नदी में बाढ़ आ गया है। शहर के निचले इलाके में बाढ़ का पानी से लोग प्रभावित हुए हैं। वहीं कोयल नदी में बाढ़ आने से कोयल नदी के तट पर पानी ऊपर तक आ गया है, जिससे खतरा बना हुआ है।
वहीं दूसरी ओर काफ़ी संख्या में शहरवासी नदी का बाढ़ देखने पहुँचे हैं और सेल्फी भी ले रहे हैं। हालाँकि बार बार पुलिस प्रशासन लोगों को आगाह कर रही है कि सावधानी बरते। एक दशक बाद इस तरह के हालात कोयल नदी का बना हुआ है। पलामू प्रशासन ने भी पूरी तरह से अलर्ट जारी किया है, फिर भी कुछ लोग कोयल नदी के पुल से छलांग लगाकर स्टंट दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। धन्यवाद।